नमस्कार। ये डेटा क्या कहता है कि एक नए एपिसोड में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं हूँ अजय प्रकाश। आज मैं शुरू करूँगा, आपको कुछ आंकड़े दिखाऊँगा और ये आंकड़े हमारे देश की फाइनेंशियल पोजीशन, फाइनेंशियल हालत, हालात को लेकर हैं और शायद आपको ये आंकड़े और कहीं भी इस पर कोई डिस्कशन नहीं आपको मिलेगा, ना ही ये आप तक पहुंचेंगे। सबसे पहले मैं बात करूँगा इन्फ्लेशन की। पिछले साल 2022 में ये आरबीआई के आंकड़े आ चुके हैं। हमारा औसतन इन्फ्लेशन यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स लगभग सात प्रतिशत के आसपास रहा और होलसेल प्राइस इंडेक्स वो पाँच से पंद्रह प्रतिशत के बीच में रहा, जिससे आपकी कमोडिटीज की प्राइसेस वहाँ से डिटरमिन होती हैं। और आज भी ये इसी तरह चल रहा है। कभी टमाटर डेढ़ सौ रुपये किलो हो जाता है, कभी प्याज सौ रुपये किलो हो जाती है। ये चीज़ कंट्रोल में नहीं आ पा रही है। दूसरा बात करते हैं सरकारी बोरोइंग्स पर। ये बाजार से पैसा कंटिन्यूअसली मोदी सरकार ये उठाए जा रही है। आज हमारी जो बोरोइंग्स हैं वो जीडीपी का 50 प्रतिशत तक पहुँच गई हैं। इस वक्त एक हज़ार आठ सौ पैंतालीस बिलियन डॉलर मोदी सरकार बाजार से उठा चुकी है। और मैं ये बता दूँ कि ये बोरोइंग्स हमेशा 20 से 25 प्रतिशत जीडीपी की पहले रहती थी। तीसरी चीज़ है इंपोर्ट डेफिसिट, ये भी आपको नहीं बताया जाता है। हमारे मंत्री साहब पीयूष गोयल बड़े जोर शोर से बोलते हैं कि हमारा टारगेट से ज़्यादा हमने एक्सपोर्ट किया है 770 बिलियन डॉलर्स, लेकिन वो ये नहीं बताते हैं कि ये सब करने में देश का घाटा एक ऑल टाइम हाई पहुँच चुका है जो 122 बिलियन डॉलर्स का है। और ये तब है जबकि आईटी एक्सपोर्ट्स और बीपीओ सर्विसेज का प्रॉफिट भी इसमें से निकाल दिया गया है। अगर आप वो हटा देंगे तो हमारा नेट ट्रेड घाटा लगभग 200 बिलियन डॉलर्स का इस वक्त हो रहा है। और जो सबसे ज़्यादा चिंताजनक बात है वो ये है कि देश में फॉरेन एक्सचेंज की कमी हो सकती है आने वाले सालों में, ऐसे इंडिकेशंस आने लगे हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा कि मोदी सरकार ने अभी हाल ही में इंपोर्ट्स पर कर्ब लगा दिया है जो चाइना से आते हैं कंप्यूटर पार्ट्स पर। इस पर मैं अलग से एक प्रोग्राम करूँगा कि इस पर इससे क्या असर होगा। लेकिन दूसरी चीज़ ये है कि हमारा जो फॉरेन नेट फॉरेन एक्सचेंज जो बाहर जा रहा है देश से, वो बहुत ही ज़्यादा हो गया है।
अनकंट्रोल्ड हो गया एक तरह से। और इसी वजह से मोदी सरकार ने एक दूसरा काम भी किया था कि जब आप बाहर पैसा भेजेंगे तो उस पर 20 प्रतिशत का टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स रहेगा। यानी कि अगर आप 100 डॉलर भेजेंगे तो 20 डॉलर का उस पर टैक्स आपको देना पड़ेगा जो आपके खाते में रहेगा और फिर आप साल के एंड में वो रिटर्न भरकर वापस क्लेम कर सकते हैं। नेट फॉरेन एक्सचेंज आउटफ्लो का मैं आपको जल्दी से आंकड़ा दे देता हूँ। वो पिछले साल 2022-23 में 28 बिलियन डॉलर पहुँच चुका था। 28 बिलियन डॉलर, जो कि नेट फॉरेन एक्सचेंज 2014-15 में केवल एक दशमलव तीन बिलियन डॉलर हुआ करता था। इस बारे में पिछले हफ़्ते दी वायर और इकोनॉमिक टाइम्स में डिटेल आर्टिकल छपे हैं। चिंताजनक बात यह है कि जितना भी फॉरेन एक्सचेंज हमारे देश से बाहर गया पिछले साल 28 बिलियन डॉलर का, वो हमारे देश में जितना इन्वेस्टमेंट आया है बाहर से, जिसको FDI बोलते हैं, उससे ज़्यादा ये क्रॉस कर गया है। यानी कि नेट आउटफ्लो हमारा अब नेगेटिव हो गया है। देश में कम इन्वेस्टमेंट आ रहा है, लेकिन यहाँ के खर्चे बढ़ गए हैं। और जैसा मैंने बताया, उधर ट्रेड में घाटा भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। तो नेट बात यह है कि देश का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व धीरे धीरे कम हो जाएगा और यही चिंता मोदी सरकार को सताए जा रही है। देश के बाहर अगर आपको पैसा भेजना है तो उसके लिए लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम सरकार ने बनाई है, जिसको शॉर्ट में एलआरएस बोलते हैं। ये वही स्कीम है जिस पर अक्टूबर से 20 प्रतिशत का टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स लगाया है। अगर आप सात लाख रुपए से ज़्यादा साल में भेजते हैं, तब आपको ये टैक्स भरना पड़ेगा। इस स्कीम के अंतर्गत आप एक साल में प्रति व्यक्ति ढाई लाख डॉलर तक देश के बाहर भेज सकता है। ये कई कामों के लिए आप इस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप किसी एनआरआई को उधार दे सकते हैं, बच्चों का एजुकेशन, ट्रैवल, tourism, मेडिकल खर्चे, आप बाहर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप बाहर के कंपनियों के शेयर खरीद सकते हैं इत्यादि। ये लिस्ट आरबीआई की साइट पर अवेलेबल है। एलआरएस के अंतर्गत 2013-14 में लगभग एक बिलियन डॉलर प्रतिवर्ष आउटफ्लो फॉरेन एक्सचेंज का होता था। 2014 में ये करीब 1.3 बिलियन डॉलर था। उसके बाद आप देखेंगे तो ये ग्राफ एक तेज़ी से ये ऊपर चलता ही जा रहा है, इसमें गिरावट नहीं आ रही है। पिछले वर्ष जैसे मैंने कहा 22-23 में ये 27 बिलियन डॉलर से ज़्यादा हो गया था।
और इस वर्ष का जो अनुमान है वो लगभग 35 से 38 बिलियन डॉलर्स का ये एस्टिमेट किया गया है। ये कौन वो लोग हैं या कौन सा सेगमेंट है हमारे देश का जो ये पैसा बाहर भेज रहा है, इसकी विस्तृत जानकारी मैं आपको इसी इसी एपिसोड में दूँगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको सरकार का नैरेटिव दिखाता हूँ कि वो लोग क्या बोलते हैं। सरकार जब बात करेगी वो हमेशा ग्रॉस Foreign Direct Investment की बात करेगी, लेकिन उसको बोलेंगे FDI. ये टेबल आपको दिखाया जाएगा जिसमें कहा गया है कि 12-13 में FDI हमारे देश में लगभग 34 बिलियन डॉलर का था। मोदी जी के आने के बाद ये लगभग दुगना हो गया, 2016-17 में 60 बिलियन डॉलर हो गया। उसके बाद तीन साल तक इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, ये बात छुपाई जाएगी। लेकिन फिर से 2021-22 में ये बोला गया कि एक रिकॉर्ड फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमारे देश में हुआ है चौरासी दशमलव आठ बिलियन डॉलर का। और इस वर्ष, पिछले वर्ष आधे साल में जब तक का ये डेटा है, सत्तर इकहत्तर बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट आ चुका था। अब एक आम नागरिक के लिए ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि हमारे देश में इन्वेस्टमेंट बढ़ता जा रहा है। अब मैं आपको आगे की कहानी दिखाता हूँ। नेट Foreign Direct Investment निकालने के लिए इस ग्रॉस में से अब खर्चे निकालने होते हैं या सब्ट्रैक्ट करने होते हैं। तो सबसे पहले आता है रिपैट्रिएशन और डिसइन्वेस्टमेंट। ये कंपनीज जो हमारे यहाँ पे जैसे माइक्रोसॉफ्ट है या ओरेकल है, ये लोग ऑपरेट करते हैं, तो जो मुनाफा हिंदुस्तान में होता है उसका एक भाग वो वापस भेज सकते हैं, तो वो इसमें से घटाया जाता है। कई बार यहाँ पर डिसइन्वेस्टमेंट भी लोग करते हैं, तो वो सारा पैसा वो वापस ले जाते हैं। जो इन्वेस्ट किया, जैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया, वहाँ पे डिसइन्वेस्ट किया, तो वो पैसा ले जाते हैं, तो ये घटाया जाता है। दूसरा, हिंदुस्तान से जो लोग बाहरी देशों में जो कंपनीज इन्वेस्ट करती हैं, foreign direct investment by Indian companies abroad, वो भी इसमें से निकाला जाता है। ये दूसरा एक बड़ा खर्चा है। अब ये दो खर्चे निकालने के बाद जो बाकी बचता है उसको net foreign direct direct investment कहा जाता है। 2012-13 में 34 बिलियन डॉलर आया, खर्चे अगर हमने निकाल दिए तो बाकी बचा लगभग 20 बिलियन डॉलर का।
जिस साल हमारे पास इक्यासी, बयासी बिलियन डॉलर आया था 2020-21 में, ये सब खर्चे निकालने के बाद लगभग चौतालीस बिलियन डॉलर हमारे यहाँ बचा था। लेकिन ये देखेंगे आप कि ये धीरे धीरे ये कमी होती जा रही है, यानी कि यहाँ पे ये खर्चे बढ़ते जा रहे हैं। हालाँकि इन्वेस्टमेंट उसी लेवल का आ रहा है, लेकिन खर्चों में वृद्धि होती जा रही है। 2022-23 में सत्तर इकहत्तर बिलियन डॉलर जो आया था, उसमें से केवल 28 बिलियन डॉलर ही FDI देश में बचा है। इस ग्राफ में मैंने नेट और ग्रॉस FDI को प्लॉट किया है 12-13 से लेकर 22-23 तक। तो हरे रंग का जो ग्राफ है वो ग्रॉस है, यानी कि जितना टोटल देश में आया, और नेट FDI जो खर्चे के बाद बचता है वो नीचे लाल लाइन है। तो चिंताजनक बात यह है कि इन दोनों के बीच में जो गैप है वो दूरी है, यानी कि जो घाटा है वो बहुत तेज़ी से बढ़ गया है। यहाँ पे आप ये एरो लाइन देखेंगे तो छोटी है, 2013, 14, 15 तक भी ये ऑलमोस्ट पैरेलल चल रहे थे, समानांतर चल रहे थे, लेकिन उसके बाद तेज़ी से ये दोनों लाइनें अलग-अलग होती जा रही हैं, यानी कि घाटा बहुत तेज़ी से बढ़ गया है। अब मैं अंत में आपको दिखाता हूँ कि ये कौन सा सेगमेंट है हमारे देश के लोगों का जो बाहर पैसे लेके जा रहा है। लगभग 50% जो बाहर पैसा हम लोग खर्च कर गए हैं उसमें दो कैटेगरीज के लोग आते हैं। एक तो जो ट्रैवल और tourism, अगर आप देखेंगे तो 2014-15 के बाद ये बहुत स्टीपली बढ़ा है। बहुत सारे हिंदुस्तानी लोग अब बाहर छुट्टी मनाने और tourism के पर्पस से बाहर जाने शुरू कर दिया है। दूसरा सेगमेंट है हमारे देश से जो स्टूडेंट्स बाहर पढ़ने जा रहे हैं, वो भी 14-15 के बाद उसमें एक बहुत तेज़ी से वृद्धि आई है। यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा Foreign Exchange हमारा आउटफ्लो स्टूडेंट्स की वजह से भी हो रहा है। हालाँकि स्टूडेंट्स जो बाहर जाते हैं और बाहर अगर सेटल हो जाते हैं तो वो रेमिटेंस के तौर पर कुछ ना कुछ वापस अपने देश में ज़रूर भेजते हैं। तो वो फिगर अभी मेरे पास नहीं है, लेकिन travel और tourism का पैसा तो एक तरह से बाहर चला ही जाता है। तीसरी कैटेगरी में वो लोग आते हैं जो बाहर इन्वेस्ट कर रहे हैं। लगभग 30% जो हमारा बाहर FDI जा रहा है, Foreign Exchange जा रहा है, वो investments में के तौर पर जा रहा है। Equity, debt, deposits बाहर लोग कर रहे हैं या property बाहर खरीद रहे हैं। इस पर मैं आगे एक स्लाइड दिखाऊँगा। ये इन्वेस्टमेंट 2021-22 में 746 मिलियन डॉलर तक पहुँच गया था, जो एक साल में, उससे एक साल पहले केवल 431 मिलियन था। तो ये भी बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है।
इस ग्राफ में मैंने डिपॉजिट्स दिखाए हैं। 2014 में इक्यावन मिलियन डॉलर था, जो बढ़कर 21-22 में 830 मिलियन डॉलर हो गया है। 22-23 के फिगर्स आप मत लीजिएगा क्योंकि ये पार्शियली हैं, आधे साल के हैं। उसके बाद इमूवेबल प्रॉपर्टी, जो लोग बाहर प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं, वो भी पिछले साल 20-21 के बाद में एकदम तेज़ी से बढ़ा है। और वही ट्रेंड इक्विटी और डेट में इन्वेस्टमेंट में भी, जैसा कि प्रॉपर्टी का ट्रेंड है वैसा ही इसमें भी देख रहे हैं। पिछले साल 20-21 के बाद से ये भी एकदम तेज़ी से ऊपर बढ़ा है। तो पिछले दो साल में एकदम तेज़ी से वृद्धि आई है। लोग बाहर प्रॉपर्टी खरीदने लगे हैं, बाहर के स्टॉक मार्केट्स में पैसा लगाने लगे हैं, इन्वेस्टमेंट करने लगे हैं, ज़्यादा स्टूडेंट्स बाहर जाने लगे हैं और ज़्यादा tourism शुरू हो गया है। तो कुल मिलाकर नेट Foreign Exchange देश में उसमें कमी होती जा रही है। उदाहरण के तौर पर मैं यहाँ दिखा रहा हूँ कि कितने भारतीय लोगों ने दुबई में प्रॉपर्टी इस वक्त खरीदी हुई है। लगभग पैंतीस हज़ार इंडियंस ने ये लोग प्रॉपर्टी ओन करते हैं। उनहत्तर हज़ार प्रॉपर्टीज हिंदुस्तानियों के नाम है, जिसका टोटल वैल्यू इस वक्त 30 बिलियन डॉलर है। एक प्रॉपर्टी की एवरेज कीमत साढ़े तीन करोड़ के आसपास है और इसी वजह से इंडियंस वो लार्जेस्ट ग्रुप बन गया है दुबई में प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट में। 20 प्रतिशत दुबई की प्रॉपर्टीज आज की तारीख में भारतीय लोगों के पास है। दूसरा ग्रुप, सबसे बड़ा ग्रुप है, वो यूके के लोगों का है, जहां तेईस हज़ार लोगों ने लगभग चालीस हज़ार प्रॉपर्टीज खरीदी हुई हैं। पंद्रह बिलियन डॉलर उसकी वैल्यू है। 2016 में लगभग साढ़े चार लाख स्टूडेंट्स हमारे बाहर पढ़ते थे। 2019 आने तक ये सात लाख सत्तर हज़ार तक पहुंच गया। 2021 में ये फिर से तेज़ी से वृद्धि आई और इस वक्त लगभग साढ़े ग्यारह लाख स्टूडेंट्स बाहर पढ़ने लगे। और ऐसा माना जा रहा है कि इस साल के अंत तक आते आते लगभग 18 लाख स्टूडेंट्स बाहर पहुंच जाएंगे। पहले ज़्यादातर लोग मास्टर्स डिग्री लेने बाहर जाते थे, लेकिन अब ट्रेंड ये भी देखा गया है कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए भी लोग बाहर जाने लगे हैं। एक स्टूडेंट पर लगभग पचास हज़ार डॉलर का खर्चा आता है। तो अगर 18 लाख स्टूडेंट्स बाहर इस वक्त होंगे तो वो 90 बिलियन डॉलर का आउटफ्लो रहेगा। तीन लाख स्टूडेंट्स अगर हर साल जाए गए तो लगभग 15 बिलियन डॉलर हर साल नेट Foreign Exchange देश से बाहर जाएगा।
और मोदी सरकार की चिंताएँ यहीं नहीं ख़त्म हो जाती। अगर लोग बाहर जाते हैं और नॉन रेजिडेंट इंडियन रहते हैं तो देश को किसी न किसी तरह का फ़ायदा वापस पहुँचता है। लेकिन अब देखा ये गया है कि जो भारतीय अपनी सिटीजनशिप छोड़ रहे हैं, उसमें भी तेज़ी से वृद्धि आ रही है। ये data ministry of external affairs ने लोकसभा में प्रस्तुत किया था। इसमें पिछले साल दो लाख पच्चीस हज़ार छः सौ बीस लोगों ने सिटीजनशिप अपनी हिंदुस्तान की त्याग दी थी। तो ये जो लोग चले जाते हैं देश छोड़कर, वो हमेशा वही लोग हैं जो सक्षम हैं, पढ़े लिखे हैं, जिनके पास पैसा है। एक आदमी जाता है तो उसके साथ देश का बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। तो आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगले हफ़्ते फिर मिलेंगे कुछ नया डेटा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।